हेलो फ्रेंड्स, मैं GDS dental से Dr. rohit_sharma और हम बात कर रहे थे tips and tricks for extraction की। हमने अपनी लास्ट दो वीडियो के अंदर देखा कि आप पेशेंट्स को कैसे जज करोगे कि ये दांत आपने निकालना या नहीं निकालना है, उसकी डिफ़िकल्टी लेवल क्या है, उसकी मेडिकल हिस्ट्री क्या है। आज हम बात करेंगे closed extraction procedure की। एक अच्छी एक्सट्रैक्शन की तीन रिक्वायरमेंट होती हैं: adequate access and visualization, unimpeded pathway for removal of tooth and use of control force. Extraction procedure के पांच स्टेप होते हैं। First, loosening of soft tissue. Second, luxation of tooth with elevator. Third, adaptation of forcep. Fourth, luxation of tooth with forcep and fifth, removal of tooth. First step है loosening of soft tissue attachment from tooth. इस स्टेप को हम शार्प पेरियोस्टियल elevator या अपने एक्सप्लोरर से भी कर सकते हैं। इस स्टेप के दो पर्पस हैं। फर्स्ट, ये चेक करना कि पेशेंट को एलए का असर आया है या नहीं। सेकंड, सॉफ्ट टिश्यू को लूज करना ताकि forceps फर्केशन एरिया तक रीच कर सके या अपाइकली होल्ड कर सके। सेकंड है luxation of tooth with a dental elevator. इस स्टेप में हम एल्वियोलर बोन को एक्सपेंड करते हैं और पीडीएल को टीयर करते हैं। ऐसा करने के लिए हम स्ट्रेट elevator को परपेंडिकुलरली इंटरडेंटल स्पेस में घुसा देते हैं। elevator का इंफीरियर सरफेस बोन की तरफ आएगा और सुपीरियर सरफेस टूथ की तरफ या ऑक्लूजन की तरफ। एंड फिर हमें स्लोली फोर्स लगानी है ताकि टीथ लग्जेट हो सके। पर ध्यान रखना कि हमें जर्की एंड एक्सट्रीम फोर्स नहीं डालनी, नहीं तो टूथ ब्रेक हो जाएगा। इसके लिए हमें सबसे पहले छोटा और पतला इंस्ट्रूमेंट या लग्जेटर या elevator उसके अंदर इंसर्ट करना है एंड ग्रेजुअली हम उसका अपना साइज बढ़ा सकते हैं। अगर हम स्टार्टिंग के अंदर ही कोई मोटा और हैवी elevator उसके अंदर इंसर्ट कर देंगे तो टूथ फ्रैक्चर हो सकता है। अगर टूथ के एडजेसेंट टीथ प्रेजेंट हैं तो टूथ ज़्यादा लग्जेट नहीं हो पाएगा। इस स्टेप का ज़्यादा फ़ायदा तब मिलता है जब पोस्टीरियर टीथ ना हो, जैसे wisdom tooth. Excessive force use करने से टूथ ब्रेक हो सकता है, एडजेसेंट टीथ भी लग्जेट हो सकते हैं, लग्जेटर की टिप ब्रेक हो सकती है और अपर में टूथ साइनस वॉल के साथ बाहर आ सकता है। और अगर मीजियल एडजेसेंट टूथ नहीं है तो ये स्टेप नहीं करा जा सकता एंड टूथ रिमूवल की डिफिकल्टी लेवल इंक्रीज हो जाती है। थर्ड स्टेप है adaptation of the forcep to the tooth. Market में अलग अलग कंपनी के forceps अवेलेबल हैं एंड नावाडेज उनमें काफ़ी वेरिएशन भी है।
ज़्यादातर हर टूथ का forceps अलग होता है। आपका फर्स्ट काम है राइट forceps चूज करना। Then आपने forceps की बीक से टूथ को सीजे के नीचे से होल्ड करना है। forceps की बीक कुछ इस तरह से टूथ को होल्ड कर सकती हैं। इसमें पिक्चर ए बिल्कुल आइडियल है, क्लोज एडेप्टेशन वाली, पर क्योंकि हमारे पास एक या दो ही शेप के forceps होते हैं तो हर केस में ये अचीव नहीं होता। जब आप forceps से टूथ को होल्ड कर लोगे तो forceps की बीक टूथ की लॉन्ग एक्सिस के पैरेलल होगी। आपने forceps के हैंडल को नीचे से पकड़ना है ताकि फोर्स ज़्यादा लग सके। आपने फोर्स शोल्डर और अपर आर्म से लगानी है, आपकी व्रिस्ट मूव नहीं होनी चाहिए। अपाइकली होल्ड करने के लिए आपको अपाइकल फोर्स लगानी है ताकि दांत अपाइकली मूव भी करे और साथ में जो बीक्स हैं forceps की वो बिल्कुल नीचे से उसको पकड़ सकें। फिर नेक्स्ट स्टेप है luxation of tooth with forcep. आपने majority of force weak bone की तरफ लगानी है, that is buccal bone. Almost her tooth में बक्को लिंगुअल फोर्स लगाते हैं पर बक्कल फोर्स ज़्यादा लगाते हैं। हमें फोर्स को स्लोली स्टीडीली इंक्रीज करना है। अगर हम जर्की फोर्स या एक्सट्रीम फोर्स लगा देंगे तो टूथ ब्रेक हो जाएगा। सबसे पहले आपको बक्कल फोर्स लगानी है और स्लोली उसको इंक्रीज करना है और उसके बाद आपको कुछ सेकंड्स के लिए, लगभग 30 सेकंड्स के लिए उसको होल्ड करना है और उसके बाद लिंगुअल फोर्स डालनी है और फिर उसको कुछ 30 सेकंड्स के लिए होल्ड करना है and then repeat this step. मैं होल्ड करने के लिए इसलिए बोल रहा हूं ताकि बोन के अंदर क्रीप डेवलप हो जाए, परमानेंट फ्रैक्चर लाइंस आ जाए ताकि वो बोन एक्सपेंड हो सके। अगर आप उसको सफिशिएंट टाइम नहीं देंगे तो बोन रिकॉयल हो जाएगी और बाउंस बैक इफेक्ट के साथ वो दोबारे से वहीं उसी पोजीशन में आ जाएगी। बार बार रिपीट करते रहना है जब तक टूथ लग्जेट ना हो जाए अच्छे से। Buccal force, then lingual force, then buccal, then lingual. आपको बार बार अपना forceps भी री एडजस्ट करते रहना चाहिए क्योंकि जैसे जैसे टूथ लग्जेट होगा आप टूथ को अपाइकली और होल्ड कर सकते हैं। आपको ये काम तब तक करते रहना है जब तक वो फुल्ली लग्जेट ना हो जाए और दांत निकालने लायक ना हो जाए। लास्ट स्टेप है removal of tooth from socket. एक बार बोन सफिशिएंटली एक्सपेंड कर जाए तब हमें टूथ को पुल आउट कर लेना चाहिए। हमेशा याद रखना, forceps का काम दांत निकालना नहीं है बल्कि बोन सॉकेट को एक्सपेंड करना है। नाउ हमने अब टूथ रिमूव कर लिया है। इस प्रोसीजर को आप फॉलो करके टूथ को रिमूव कर लेंगे। फ्रेंड्स, इस video के अंदर हमने देखा कि आप कैसे एक जन्म दांत को रिमूव कर सकते हैं इजीली। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि आप ये पेशेंट्स के ऊपर सीखें, पेशेंट्स का दांत निकालते वक्त हम आपकी हेल्प करें, तो आपको GDS dental academy join करनी पड़ेगी। फ्रेंड्स, इस video के अंदर बस इतना ही। अपनी नेक्स्ट video के अंदर हम देखेंगे कि आपने पेशेंट्स को इंस्ट्रक्शंस क्या देनी है एक्सट्रैक्शन के बात, और उसके बाद देखेंगे कि पोस्ट एक्सट्रैक्शन कॉम्प्लिकेशंस क्या-क्या हो सकती हैं। Thank you for watching. Please subscribe our channel for watching other useful videos. Thank you.